तोव फाइब बेस्ट कैम्रा स्मार्फून अगर आपका बज़ेड 50,000 है 50,000 के बज़ेड में आप एक कैम्रा स्मार्फून लेना जाते हैं जिस पर आपने रिल्स बनाने है टिक्टॉक बनाने है यूट्यूप वेडिज करने है व्लॉग इंग करने है तो बाई यह वीडिय चंक को तो सब्सक्राइब वीडियो को कर दो, लाइक एंश्टाग्राम पर करो, फॉलो, प्लिक को बगार है, आपको दिस्क्रिप्शिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा, उसको चावड बगारा कर लेना, तो वो स्टार्ट करते है, नमबर बाश स्टार्ट करते है, सीधी बात करते है, नमब फाट की, नमब फाट की बात करूँ नमब फाट पर, यार मैंने रख्या, वन ब्लस एट प्रो को, अगर इस स्माट फून की बात करूओ, आपको पचास हजार के बजर्ट में ये स्माट फून नॉर्मली एजली मिल जैगा, प्लस आपको बहुत क के पास यह smartphone आपको देखने को मिलेगा इसका डिजाइन इसके कलर वगरा बहुत बहुत मिल जाते हैं उसके बाद आपको तगड़ा डिस्प्ले मिल जाता है तगड़ा प्रसाइसर मिल जाता है अगर आपको कैमरे के स्मार्टफून चाहिए प्लस भाई अगर आपने देखने को मिल जाता है बहुत तगड़ा स्मार्टफून है अभी बात काते है इसके में स्पैसिफिकेशन की तो डिस्प्ले की बातों को सिक्समेंट सैटी एट इंच फुल एश्टी प्लस दिस्प्ले मिल जाते हैं जो की वांट ट्वर्टी रिफ्रेश्ट के साथ आते है आपको स्मेट्र एट्स इस्प्ले परसाथ भात करूं आपको स्नेट्रे गनेटेगन डीवीवह देखने को मिल जाथया इस थ्यृ पिक्सल्प्लस की बात करहिए बात करों आपको 50,000 के बज़ण में OnePlus 8 Pro normally easily देखने को मिल जाएगा तो यार में मैंने आपको पता दिया OnePlus 8 Pro के अगर आपने स्मार्टफोन किया जाना है आप जा सकता है अगर आपने सिर्फ चागूर करना है आप चागूर भी कर सकते हो डीपली देखना भी जाए ठीक है मैंने लिंक परवाइड किया हूँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा जैसे भी करना चाहो कर सकते हो अभी आगे बात करते हैं नंबर 4 की बात करो नंबर 4 पर यार मैंने रखा है iPhone 11 को तो यार सबसे पहले मैं आपको बता तो आपको 50,000 के बज़ड में जो करनी है आपके लिए perfect deal हो सकती है आप इस smartphone की और जा सकते हो camera बहुत सच में बहुत ज्यादा तगड़ा उसके बाद आपको design लुक बगारा तो अच्छी मेली जाती है प्लस 4.5 rating इसको भी देखनी को मिल जाती है ठीक है positive comment बार आप दिखनी को मिलेंगे आपको पता है यार apple brand है तो apple brand जो भी अपने smartphone बगारा बनाता है या laptop macbook बगारा बनाता है तो वो quality वाज तो देखा जाए वो बहुत ज़्यादा अपर होती है ठीक है इसका भी link मैंने प्रवाइड किया हुआ है अगर आप देखने जातो चागूड करना जातो आप चागूड कर लेना तो अब ही बात करते हैं आइफोन 11 के में स्पैसिफिकेशन की तो या डिस्प्ले की बातों को 6.1 इंच लिकूड रिटीन डिस्प्ले मिल जाते है प्रसेसर की बातों को 832 चिपसेट देखने हो मिल जाता है जो कि 7 टेकनोलोजी के साथ बेस जातो या बहुत अगर आपने 110 mh की बैटरी मिल जाते है वाल डैस चार्जिंग स्पोर्ट करता है कैमरे की बात करूं आपको डूल कैमरा मिल जाता है ट्वैलम अपक्सल प्लस त्वैल मेगापक्सल और प्लस प्राइस की बात हो आपको पचास अजार के बज़ट में आइफून 11 देखने को मिल जागा जो कि आपको 64 GB storage के साथ देखने को मिलेगा अगर आपने 1.8 GB storage के पास जाना ना तो वह आपको मिलेगा या फिफ्टी सावन या फिफ्टी एट थाउजन के बजट में तो अगर आपको 64 GB storage बहुत है तो आपके लिए perfect deal हो सकती है तो आगे बात करते हैं नंबर 3 की नंबर 3 की बात करो नंबर 3 पर यार मैंने रखा MI 10 को तो यार इसको नंबर 3 पर रखने का एक रीजन है वो यह रीजन देखने को मिलता आपको design एंड इसके color बहुत प्यारे देखने को मिल जाते हैं अपने main topic की बात करते हैं मतलब कैमरे की तो अगर आपने vlogging करने है वीडियो recording करने है ट्रावल वीडियो करने है टिक टॉक बनाने है वीज बनाने है आपके लिए perfect deal हो सकता आपको 8K option देखने को मिल जाता प्लस आपको camera application में ऐसे कई features देखने को मिल जांगे जो कि आपकी वीडियो recording को आपके photos को आपके selfies को ना बहुत आगे तक लेकर च तो लोग अगर आपने MI 10 की और जाना है आप जा सकतो अगर आपने MI 11 की और जाना है आप उसकी और भी जा सकते हो दोनों स्मार्टफून आपको पूरे लुट्टिड मिल जाते है camera वाइस देखा जाए सच में पूरे लुट्टिड है एंड आपको 5G smartphone देखने को बजाता स सबसे पहले अगर आपने long time smartphone को रखना है आप रख सकते आपको तगड़ा परसाइसर मिल जाता है अगर आपने gaming वगारा भी करनी है आप easily normally कर सकोगे अभी बात करते हैं इसके main specification की तो यह डिस्प्ले की बात हो उनको 6.67H 3D code AMOLED डिस्प्ले मिल जाती जो की 90 refresh के साथ आती यूज करोगे अगर आप indoor यूज करोगे आपकी quality बिकारा डिस्प्ले की बहुत तगड़ी मिलेगी ठीक है परसाइसर की बात करों आपको snapdragon 865 मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ बेस्ट है तो परसाइसर भी बहुत तगड़ा मिल जाता है storage की बात करों आपको 8GB RAM मिल जाते है मतलब यह दो में देखने को मिलता है जो भी आपके बज़र में सेट बैड़ता आप उसके चल जाना बैंटरी की बात करों को 4780 mh की बैटरी मिल जाते है 30W के आपको fast charging मिल जाते है wireless charging स्पोर्ड करता है प्लस reverse charging भी स्मार्टफोन स्पोर्ड करता है कैमरे की बात करों आपको cord camera shadow मिल जाता है 108 Mpx प्लस 30 Mpx प्लस 2 Mpx जैसे पे आप 8K video recording कर सकते हो सेलफी की बात करूं आपको टूरी में आपकसा सेलफी मिल जाते है बट आपको सेलफी में 4K option नहीं मिलता आपको 1080p पर ही record करना पड़ेगा पड़ेगा इसकी सेलफी बहुत अगड़ी अगर आपने फोटो सुखारा लेनी है ना तब आपका experience भी बहुत अगड़ा होने वाला प्राइस की बात को 49 था उनके बज़र में स्मार्टफोन के और भी जा सकते हैं अब यह आगे बात करते हैं नंबर टू की बात करूं नंबर टू की बात करने से पहले मैं आपको यह चीज़ कहना चाहता हूं कि नंबर टू को मैंने दोनों को कमबाइन कर दिया दोनों ही जो स्मार्टफोन आपको सैमसंग की और से देखने को मिलते हैं बात कर रहा हूं मैं सैमसंग लेक्षी एस टुटी एफ एक एस टुटी प्लस की दोनों का डिजान या लुक वाइस आपको पसंद आने वाले उसके बाद अपने में टॉपिक की इक बात करते हैं आपको बैक सायड में दोनों स्मार्टफोन के अपको 8K के ऑप्शिन देखने को मिलता आप 8K में वीडियो रकॉर्डिंग कर सकते हो, फ्रंट बाते마 प्रसाइसर दोनों में तगड़ा मिल जाता है डिस्प्ले को आपको अपर मिली जाते है प्लस सैमसंग की प्राइवेसी सिस्टम बहुत तगड़ा हुदा अगर आपने डॉकुमेंट फोटो वीडियो अपनी प्राइवेसी में रखनी है आप रख सकते हो कोई भी इशू आप आपको नहीं आने वाला दोनों स्मार्टफोन आपको फाब जी देखने को मिल जाते हैं तो अगर आपने लॉंग टाइम रखने हैं आप पर रख सकते हो अभी बात करता है दोनों के में स्पैसिफिकेशन की तो सैंसिंग गलेक्सी एस्टोंटी एफ्ट की बात करूँ पहल बात करूँ आपको एट जी बीडाय मिल जाते हैं प्लस एक्सपैटिबल भी कर सकते हो बैटरी की बात करूँ आपको फूर्था फाफंट फाइवन डिमेंज की बैटरी मिल जाते हैं पच्चीस वाड़ का फार्चाज जब वालास चारजिंगी बी स्पोर्ड करता है उसके फी देखने को मिल जाता है मैं आपको ऐम चोनी आपको इस्ट को अफ्हाश्ट ली के साथ बेष्ञ सैंवन देखने को मिल जाता है मतादिकैस के बात करते हैं शीट घ्र ड्य कि बात रहूं आपको इस्प्ट्वन 7 इच्च दानमिक एमलेट डिस्पेय मिल जाता है प्रस्यासर की बात कुरूं आपको एक नक्स 990 देखने को मिल जाता है जो कि 7 अनमेर्य टेक्नोलीजी के साथ बेस्ट इसके प्रसासर दो देखने को मिलते है एक नक्स 990 एन जीरो अन्ड चैने च्टी फाइव दोनों सेवन टेकनोलिजी के साथ बेज़ दोनों प्रसाइसर बहुत अगड़ा ठीक है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते हैं प्लस 128GB storage बैंटरी की बातों को 4500 डैमेज की बैंटरी मिल जाते हैं camera की बात करूं आपको quad camera shadow मिल जाते हैं 64MP 12MP प्लस 12MP 2MP सेल्फी की बात करूं आपको 10 मेगापक्सल साल्फी मिल जाते हैं प्राज की बात करूं इसका प्राज आपको 48,000 ट्रिपल नान के बज़न में सैंसिंग ग्लैक्सी स्मार्टफून की और ही जाता विकास मुझे स्टूरेज अच्छी मिल जाती है रैम वगारा भी अच्छी मिल जाती है डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत अगड़ी है डिजाइन लुक को वाईजिवे फून पूरा अपर देखने को अबल जाता है तो अगर आपने भी जाना है तो आप जा सकते हो लिंक मैंने सभी के प्रवाइड की हो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगे तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है अखरत हम अगर आपको मेरी विच्छ लगया वीडिया वीडियो को लाइक करना कमेंट करना शेयर करते हैं दोस्तों को बेतना दोस्तों के भी दोस्तों को बेतना उनको भी कहता है नहीं वीडियो के साथ को नए वीडियो को लेकर आएंगे आपको पर नए गैजट बगारा शेयर करेंगे तो थैंक यू